अस्सलाम वालेकुम। घरेलू mufeed totky. लकोरिया और टांगों में मुस्तकिल दर्द ख़त्म करने के लिए रोज़ाना तीन हफ्ते तक सुबह के वक़्त सात बादाम खाने चाहिए। अगर आपके जिस्म पर ऑपरेशन वगैरह का ज़ख़म हो तो इसे दूर करने के लिए एलोवेरा के गूदे में थोड़ा सा ज़ैतून का तेल डाल के इसे नीम गर्म करके उस जगह पे लगाएं जहाँ पे निशान हो। चेहरे के कील मुहासे दूर करने के लिए अंडे की सफ़ेदी फेंट कर इसे पंद्रह मिनट के लिए चेहरे पर लगाएं और फिर साफ़ पानी से चेहरे को धो डालें। बार बार पेशाब आने से रोकने के लिए सोने से पहले अखरोट खाएं। छोटे बच्चे हों तो इन्हें तिल खिलाएं, इससे बिस्तर पर पेशाब करने की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। दांतों में खून आने से रोकने के लिए एक लीमू का रस, एक कप नीम गर्म पानी और आधा चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारे करें, इससे दांतों से खून आना बंद हो जाएगा। नाखून मजबूत करने के लिए रोज़ाना चंद हफ्ते तक हल्के गर्म ज़ैतून के तेल में थोड़ी देर के लिए नाखूनों को डुबो कर रखें। नाखून मजबूत भी होंगे और लंबे भी होने लगेंगे। मोटापा दूर करने के लिए अपनी खुराक से हर किस्म की चिकनाई, कोल्ड ड्रिंक्स और मिठाइयों को बिल्कुल तर्क कर दें। खांसी दूर करने के लिए एक चम्मच शहद, एक चम्मच अदरक का रस मिलाकर रोज़ाना सुबह दोपहर शाम तीन से पाँच रोज़ तक लें, खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी।